हलो फ्रेंड्स घर संसार हेल्थ केर में आपका हर्दिक स्वागत है फ्रेंड्स आपको मैं बताने चा रहा हूँ होटों का कालापन दूर करने के रामबान घरेलू उपाए इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दूँ आपने हमारी यूटूब चैनल घर संसार हेल्थ केर को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से स्वास्ते से समंदित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिसे आप यूज कर जीवन में हमेशा स्वास्त रहेंगे होटों को खुपसुरत बनाने के लिए आप क्या नहीं करती लिपेश्टिक, लिप बाम, मौस्चुराइजर और ना जाने क्या क्या लेकिन होटों पर लगाये जाने वाले कई उत्पाद वास्तों में उन्हें खुपसुरत बनाने के बजाए लंबे समय में उन्हें नुकसान पहुचा सकता है अगर आप भी अपने होटों के फटने या कालेपन से परिशान हैं तो इस वीडियो में बताया गए प्रकर्तिक उपायों को अपना कर अपनी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं तो आईए जानते हैं इन उपायों को कोको बटर दो बड़े चम्मच कोको बटर आधा छोटा चम्मच हनी वैक्स लिजिए उबलते पानी पर एक बरतन में वैक्स डाल कर विगला दिजिए इसमें कोको बटर मिलाएं अब इस मिस्रण को ठंडा होने के बाद ब्रस की मदद से होटों पर लगाईए इससे होट मुलाया म होंगे और उनका कालापन दूर हो जाएगा दूद की मलाई होटों से रुखापन हटाने के लिए थोड़ी सी मलाई में चुटकी भर हल्दी मिलाकर नियमित रुप से धीरे धीरे होटों पर मालिश करें आप देखेंगे कि इस घरेलू उपाय से कुछ ही दिनों में आपके होट मुलायाम और गुलाबी होने लगेंगे गुलाब की पंखुडियां होटों के काले पन को दूर करने के लिए गुलाब की पंखुडियां बहुत ही फायदेमंद होती है इसके नियमित इस्तिमाल से होटों का रंग, फलका, गुलाबी और चमकदार हो जाएगा इसके लिए गुलाब की पंखुडियों को पीश कर उसमें थोड़ी सी गिलिसरिन मिला कर इस गोल को रोज रात को सोते समय अपने होटों पर लगा कर सो जाएग और सुबह धोलें निम्बू क्या आप जानते हैं कि होटों के कालापन निम्बू से भी दूर किया जा सकता है इसके लिए आप निचोड़े हुए निम्बू को अपने होटों पर सुबह और शाम को रखने केसर होटों का कालापन दूर करने के लिए कच्चे दूद में केसर पीस कर होटों पर मले इसके इस्तेमाल से होटों का कालापन तो दूर होता ही है साथ ही वे पहले से अधिक आकरशक बनने लगते हैं शहद शहद के इस्तिमाल से कुछ ही दिनों में आपके होट चमकदार और मुलायम हो जाते हैं इसके लिए थोड़ा सा शहद अपनी उंगली में लेकर धीरे धीरे अपने होटों पर मलें या फिर शहद में थोड़ा सा सुहागा मिलाकर अपने होटों पर लगाएं ऐसा एक दिन में दो बार करें फिर देखें इसका असर अंडे की जर्दी अंडा खाना आपकी सेहत के लिए तो अच्छा होता ही है लेकिन क्या आप जानते हैं या होटों का कालापन दूर करने में भी सहायक होता है होंटों पर अंडे की जर्दी का लेप लगाने से होंटों की लालीमा बरकरार रहती है जैतुन का तेल यदि होंट पूरी तरह फट चुके हैं और उनमें काला पन भी आ रहा है तो जैतुन का तेल यानी ओलिव वोईल और वैसलिन मिलाकर दिन में तीन या चार बार फटे होंटों पर लगाने से फायदा होता है इनका लेप होटों पर चार से पांच दिन लगातार लगाने से होंटों की दरारे भी भरने लगती हैं और होट हलके गुलाबी भी होने लगते हैं चुकंदर चुकंदर को ब्लड बनाने वाली मशीन भी कहते हैं चुकंदर होट के लिए भी उतना ही फायदेमंद होता है चुकंदर को काट कर उसके तुगडे को होटों पर लगाने से होट गुलाबी वच्चमकदार बनते हैं तो ये थे फ्रेंड्स होटों का कालपन दूर करने के रामबान घरेलू उपाय फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होतो लाइक और शेर करना ना भूलें साथी साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें हम कामना करते हैं कि आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्त रहे धन्यवाद